ओम श्यांती, 19 अगस्त दोहजार चोबिस के इश्वरिय महावाक्य, पहले सुनते हैं आज की मुरले से होमवर्क, बाबा ने कहा, ज्यान की धारना करते रहो, तो अंत में तुम बाप समान बन जाएंगी, बाप की सारी ताकत तुम हजम कर लेंगी, शियो बाबा ने आकर देवी देवता धरम की स्थापना की, ये तो सदेर याद रखना चाहीं, खुशी की बात है ना, पावन अर्थार्च सतो प्रधान, फिर खाद पड़ती गई, अब वहे खाद निकले कैसे, पहले तो उनकी बुद्धी में बिठाना है, भारत वाइसलेस था, अभी विशेश है, फिर वाइसलेस कैसे बनेगा, इस अंतिम जनम में सर्व प्राप्तियों को सामने रख, पावन बन कर दिखाना है, माया के विगनों से हार नहीं खानी है, जैसे ब्रह्मा बाप पुरुश्यार्थ कर, नर्षे नारायन बनते हैं, ऐसे फालो कर, गद नशीन बनना है, आत्मा को सतो प्रधान बनाने की महनत करनी है, और अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार सी, मुरली का सार, मीठे बच्ची, ज्यान की धार्णा करते रहो, तो अंत में तुम बाप समान बन जाएंगी, बाप की सारी ताकत तुम हजम कर लेंगी, प्रश किन दो शब्दों की स्मृती से स्वदर्शन चक्रधारी बन सकती हो, उत्तर, उत्थान और पतन, सतो प्रधान और तमो प्रधान, शिवाले और वैश्याले, यह दो दो बातें स्मृती में रहीं, तो तुम स्वदर्शन चक्रधारी बन जाएंगी, तुम बच्चे अभी ग्यान को यथार्त रिती जानती हूँ, भक्ती में ग्यान नहीं है, सिर्फ दिल खुश करने की बातें करते रहते हैं, भक्ती मार्ग ही दिल खुश करने का मार्ग है, ओम शान्ती, मीठे मीठे रुहानी बच्चों प्रती बाप बैठ समझाते हैं, अब तुम बच्चों के ल उत्तम और पवित्र थे, अब कितने नीच बनी हैं? देवी देलताओं के आगे तुम ही जाकर कहते हो, आप उच्छ हो, हम नीच हैं. पहले पहले ये पता नहीं था, कि हम ही उच्छते उच्छ और नीच बनती हैं. अभी बाप तुमको बताती हैं, मीठे मीठे बच्ची, उसको कहा जाता है वाइसलेस वर्ल्ड, वहां तुम्हारा राज्य था, जो फिर अब स्थापन कर रही हूँ. बाप सिफ इशारा देते हैं कि तुम बहुत उत्तम, शिवाले सत्यू के निवासी थी. फिर जनम लेते लेते, आधा में तुम विकार में गिरे, तो पतित रहे, अब फिर तुमको वाइसलेस सतोप्रधान बनना है. दो अकशर याद करना है, अभी यह है तमोप्रधान दुनिया, सतोप्रधान दुनिया की निशानी यह लक्षमी नारायन है. पांच जार वर्ष की बात है, सतो प्रदान भारत में राज्य था, भारत बहुत उत्तम था, अभी कनिस्ट है, वाइसलेस से विशश बनने में तुमको 84 जनम लेगी, भल वहां भी थोड़ी थोड़ी कला कमती होती जाती है, प्रणतु कहेंगे तो संपूरण निर्विकारी एकदम संपूरण निर्विकारी स्रिक्रिश्न को कहींगी, वै गोरा था, अब सामरा बन गया है, तुम यहां बैचे हो तो बुद्धी में रहना चाहीं, कि हम शिवालय में विश्यो के मालिक थे, दूसरा कोई धर्म ही नहीं, सिर्फ हमारा ही राज्य था, फिर दो कला कम ह होते, त्रेता में दो कला कम हो गई, पीछे विशश बनते हैं, और गिरते गिरते चीछी बन जाती हैं, इसको कहा जाता है विशश वर्ड, विशे वैतरणी नदी में गोते खाते रहते हैं, वहां शीर सागर में रहते थे, तुम सारे वर्ड की हिस्ट्री जोगरोफी को, अपने 84 जन्मों की कहानी को भी समझ गई हो, हम वाइसलेस थे, इनके राज्य में थे, पवित्र राज्याई थी, उसको कहेंगे फूल स्वर्ग, फिर त्रेता में सेमी स्वर्ग, यह बुद्धी में तो है न, बापियाकर स्रिष्टी के आदी मद्य अंत का राज समझाती ह मध्य में ही रावन आया है, फिर अंत में इस विशश दुनिया का विनाश होगा, फिर आदी में जाने के लिए पवित्र बनना है, अपने को आत्मा समझ मामे कम याद करो, अपने को देह नहीं समझो, तुमने भक्ति मार्ग में वाइदा किया था, बाबा, आप आएंगे तो हम आपका ही बनेंगी, आत्मा बाब से बाते करती है, स्रिक्रश्न कोई सर्वात्माओं का बाब थोड़ी था, आत्माओं का बाब तो निराकार शिव बाबा एक ही है, उस हद के बाब से हद का वर्सा, बेहद के बाब से बेहद का वर्सा भारत को मिलता है, इसलिए सत् शिवालय शिव बाबा ने आकर देवी देवता धरम की स्थापना की ये तो सदेर याद रखना चाहिए खुशी की बात है ना अभी हम फिर शिवालय में जाते हैं कोई मरता है तो कहेंगे स्वर्ग गया प्रन्तु ऐसे कभी कोई जाता नहीं ये सब भक्ती मार्ग के गपोड हैं दिल खुश करने के लिए सच सच हैविन में तो अभी तुम जाने वाली हो वाँ कोई रोगादी होते नहीं तुम सदैव हर्शित रहते हो तो बाप कितना सहच करके छोटे-छोटे बच्चों को जैसे बैठ समझाते हैं बल बाहर में कहां भी रहते तुम पद पा सकते ह हो इसमें पवित्रता तो पहले मुख्य है खानपान शुद हो देवताओं के आगे कभी सिग्रेट बेड़ी आदी का भोग लगाते हो क्या गरंद के आगे कभी अंडे वा बेड़ी आदी का भोग रखा है गरंद को समझते हैं ये जैसे गुरु गोविंद का शरीर है गरं गुरु नानक ने थोड़ी बैच गरंथ लिखा है नानक ने तो अवतार लिया सिख लोगों की व्रदी हुई बाद में वह गरंथ आदी लिखे हैं एक के बाद फिर सिख धरम में आते गई हैं पहले तो गरंथ भी इतना चोटा हाथ का लिखा हुआ था अब गीता के लिए समझते हैं यह स्रिकृष्ण का रूप है ऐसे मानों जैसे नानक का गरंथ वैसे स्रिकृष्ण की गीता गाई हुई है स्रिकृष्ण भगवानु वाची कहते रहते हैं इसको कहा जाता है अज्यान ज्यान तो एक परमपिता परमात्मा में ही है गीता से ही सद्गती होती है वे ज्यान तो बाप के पास ही है, ज्यान से दिन भक्ती से राथ होती है, अब बाप कहते हैं आत्मा को पवित्र बनाना है, उसके लिए मेहनत करनी पड़े, माया के तुफान ऐसे जबरदस्त आते हैं, जो ज्यान एक तम उड़ जाता है, किसको बोल भी ना सकें, पहला काम व उत्ती की बाद, बच्चा पैदा हुआ और मालिक बना, तुमने पहचाना श्यू बाबा आया हुआ है, और वर्से के हकदार बनी, गीता भी श्यू बाबा ने ही गाई थी, उसने ही कहा है मामी कम याद करो, मैं साधारन तन में आता हूँ, स्रिक्रश्न साधारन थोड़े ह वे तो जनम लेते हैं, तो जैसे बिजली चमक जाती है, बहुत प्रभाव पढ़ता है, इसले स्रिक्रश्न का अब तक भी गायन करती हैं, बाकि शासरादि सब भक्ति मार्क के हैं, इंग्लिश में फिलोसोफी कह देती हैं, स्प्रिच्वल नोलेज तो स्प्रिच्वल ग्यान का सागर हूँ, तुम बच्चे भी बाप से सीख रहे हो, ग्यान को धारन कर रहे हो, फिर पिछाडी में बाप मिसल बन जाएंगे, सारा मदार धारना पर है, फिर वे ताकत आ जाएगी बाप की याद से, याद को जोहर कहा जाता है, तलवारों में भी फर्क तो होता है ना, वही तलवार सो रुपे वाली भी होती है, वही तलवार तीन चार हजार की भी होती है, बाबा तो अनुभवी है ना, तलवार का बहुत मान होता है, गुरु गोविन सिंग की तलवार का कितना मान है, तो तुम बच्चों में भी योग का बन चाहिए, तो ग्यान तल बाप को याद करेंगे, याद से ही पाप कटेंगे, पतित पावन बाप ही युक्ती बता रही है, फिर कल्प बाद भी ऐसे ही आकर तुमको ग्यान देंगे, इनको भी सब त्याग कराके ऐसे ही अपना रत बनाएंगे, तुम बच्चों को वहां कितनी कशिश हुई, कैसे सब भागे, बाप में कशिश है ना, अभी तुमको भी ऐसा संपूरण बनना है, नंबरवार ही बनेंगे, यह राजठानी स्थापन होती है, स्रिष्टी चक्र को तो समझ लिया है, सत्युगादी से कल्यूग अंत तक, अभी है संगम्यूग, बाप को भी जरूराना पड़े प अर्थार्थ सतो प्रधान, फिर खाद पड़ती गई, अब वह खाद निकले कैसे, आत्मा सची होती है, तो जेवर भी सच्चा अर्थार्थ गोरा शरीर होता है, आत्मा जूटी बनती है, तो शरीर भी पतित होता है, ज्यान के पहले तो यह भी नमन वंदन करते थी, प्लेंट, पेंट का गद्धी पर लगा रहता था, उनको ही बहुत प्यार से याद करते थे, और कोई की याद नहीं, बाहर और तरफ ख्याल जाता था, तो अपने को चमाट मारते थे, मन भागता क्यों है, दर्षन क्यों नहीं मिलता है, भक्ती में था ना, फिर जब विश पुरुशार्थ तो जरूर करना होता है, एम ओबजेक्ट तो सामनी खड़ी है, ये चैतन्य में थे, जिनका जड़ चित्र बनाया है, बाप आया है पावन बनानी, नरसे नारैन बनाते हैं, तुम भी उन्हों की राष्ठानी में थे, फिर ऐसा बनने का पुरुशार्थ कर ब्रह्मा को देवता थोड़ी का जाता है, विश्नु देवता ठीक है, मनुष्यों को तो कुछ भी पता नहीं, कहते हैं, गुरु थोड़ी का जाता है, गुरु ब्रह्मा, गुरु विश्नु, अब विश्नु गुरु किसका हुआ, सब को गुरु कहते रहते हैं, शिव पर प्रमात्मा कह देते हैं, सबसे बड़ा तो बाप है ना, उनसे हम ये सीख रही हैं, औरों को सीख लाने लिए, सत्गुरु जो तुम को समझाती हैं, वह तुम औरों को समझाती हो, गुरु को ऐसी निकएंगे कि ये बाप है, टीचर है, ने तो ये सारी नोलेज तुम्हारी बुद्धी में होनी चाहिए, हम शिवाले में थे, अभी वैशाले में पड़ी हैं, फिर अब शिवाले में जाना है, बल कहते हैं ब्रह्म में लीन हो गया, जोती जोत समाया, प्रन्तु आत्मा तो अविनाशी है, हर एक में अपना-पना पार्ट भरा हुआ है, सब एक्टर्स उनको अपना पार्ट बजाना ही है, वह कभी मिट नहीं सकता, जो भी सारे दुनिया की आत्माई हैं, उनको पार्ट बजाना है, जैसे कि नए सिर शूटिंग होती जाती है, प्रन्तु यह अनादी शूटिंग हुई पड़ी है, यह वर्ल्ड की हिस्ट्री जोग्रोफी रि ग्यान तुमारे में आगे नहीं था, वंड्र ओफ वर्ल्ड, हैवीन अत्वा स्वर्ग नाम सुनकर दिल खुश होता है, अभी तो सत्यूग है नहीं, अभी है कल्यूग, तो पुनर जनम भी कल्यूग में ही लेंगे, जाना तो सबको जरूर है, प्रन्तु पतित आत्माएं तो जाना सकें, अभी तुम बच्चे पावन बनते हो योग बल से, पावन दुनिया गोड फादर ही स्थापन करते हैं, फिर रावन हेल बनाती हैं, ये तो प्रतेक्शन ना, रावन को जलाती हैं ना, मनुश्य तो कहते हैं ये अनादी चला आता है, प्रन्तु कब से शुर फिर 40,000 वर्ष कह देते हैं, तो मनुश्य घोर अंधियारे में हैं ना, अज्यान नेद से जागना बड़ा मुश्किल है, जागते ही नहीं हैं, अभी है संगम यूग जबकि बाप आकर पावन बनने की युक्ति बताती हैं, तुम पावन होंगे तो पावन दुनिया स्था अब माया पर जीत पाकर पावन जरूर बनना है, बाप कहते हैं माया बड़ी दुस्तर है, पावन बनने में ही अनेक प्रकार के विगहन डालती है, पवित्र बनने की हिम्मत रखते हैं, फिर माया आकर क्या हाल बना देती है, गुंसा लगा कर गिरा देती है, कि ये कमाई ख पूरुशार्ट पूरा होना चाहिए, फेल नहीं होना चाहिए, इसले कोई गंदर्वी विवाह भी करके दिखाती है, सन्यासी लोग कहते हैं शादी की और फिर पवित्र रहे यह तो impossible है, बाप कहते हैं पोसिबल है, क्योंकि प्राप्ती बहुत है, यह अंतिम एक जनम तुम पवित्र बनेंगे, तो तुमको स्वर्ग की बादशाई मिलेगी, क्या इतने बड़ी प्राप्ती के लिए तुम एक जनम पवित्र नहीं रह सकते हो, कहते हैं बाबा हम जरूर रहेंगे, सिख लोग भी पवित्रता का कंगन डालते हैं, यह कोई दागा आदी बांधने की तरकार नहीं, यह तो बुद्धी की बाद है, बाब कहते हैं मामेकम याद करो, बचियां बोतों को सुनाती हैं, प्रन्तु बड़े आदमियों की बुद्धी में बैठता थोड़ी हैं, बाब कहते हैं पहले उनको अच्छे रिती से समझाओ, यह सब प्रजा पिता ब्रहमा की उलाद हैं, शिव बाबा से वर्षा मिल रहा है, पतित से पावन बनना है, अब बाब कहते हैं मामेकम याद करो, ऐसा तो कोई कहना सकी, पहले तो उनकी बुद्धी में बिचाना है, भारत वाइसलेस था, अभी विशश है, फिर वाइसलेस कैसे बनेगा, भगवानुवा मामेकम याद करो, बस इतना कहें तो भी अहो भागे, प्रन्तु इतना भी कहनी सकेंगे, भूल जाएंगे, बाबा ने समझाय था, उदगाटन तो बापने कर दिया है, बाकि तुम निमित कर रहे हो, फाउंडेशन लगा दिया है, बाकि अब सर्विस स्टेशन का होता है, यह तो गीता की ही बात है, गीता में भी है, ही बच्चों तुम काम चिता पर जीत पहनों, तो ऐसे जगत जीत बनेंगे 21 जन्मों के लिए, बल खुद ना बने, औरों को तो समझाई, ऐसे भी बहुत हैं, औरों को उठाकर खुद गिर पढ़ते हैं, काम हैं, एकदम गटर में गिरा देता है, जो बच्चे काम पर जीत पाती हैं, वही जगत जीत बनती हैं, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते जी, धार्णा के लिए मुखे सार, पहला पोईंट, इस अंतिम जनम में सर्व प्राप्तियों को सामने रख, पावन बन कर दिखाना है, माया के विगनों से हार नहीं खान दूसरा पोईंट, एम अबजेक्ट को सामने रख, पूरा पुरुशार्थ करना है, जैसे ब्रह्मा बाप पुरुशार्थ कर, नर्से नारायन बनते हैं, ऐसे फालो कर गद्दी नशीन बनना है, आत्मा को सतो प्रधान बनाने की मेहनत करनी है, वर्दान, अधिकारी बन सम समश्याओं को खेल-खेल में पार करने वाले हीरो पार्ट धारी भव, विस्तार, चाहें कैसी भी परिस्थितिया हो, समश्याओं हो, लेकिन समश्याओं के अधिन नहीं, अधिकारी बन समश्याओं को ऐसे पार कर लो, जैसे खेल-खेल में पार कर रही हैं, चाहें बाहर से रोने का भी पार्ट हो, लेकिन अंदर हो कि ये सब खेल है, जिसको कहते हैं ड्रामा और ड्रामा के हम हीरो पार्ट धारी हैं, हीरो पार्ट धारी अर्धार्थ, एक्यूरेट पार्ट बजाने वाले, इसले कड़ी समश्या को भी खेल समझ, हलका बना दो, कोई भी बोज ना हो स्लोगन सदा ज्यान के सिम्रण में रहो तो सदा हर्शित रहेंगे माया की आकर्शन से बच जाएंगे अच्छा ओम शान्ति